हेलो एवरीवन, तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारे लेक्चर फाइव। इससे पहले हम आ, चार लेक्चर दे चुके हैं LIFE PROCESS का। अगर आप नहीं देखे हो लेक्चर को तो देख सकते हैं आप वहाँ जाके। हम अभी class 10th का चैप्टर सिक्स पढ़ रहे हैं LIFE PROCESS, जिसमें हम लोग जानते हैं कि LIFE PROCESS क्या है, LIFE PROCESS के लिए कौन-कौन सा फंक्शन करते हैं हम लोग, लाइफ को परफॉर्म करने के लिए जो फंक्शन करते हैं उसको LIFE PROCESS बोलते हैं। तो उसमें हमने न्यूट्रिशन को पूरा कवर कर चुके हैं, जिसको चार लेक्चर में हमने कवर किया है। ठीक है, ये बोर्ड एग्जाम के पर्पज से बहुत इंपॉर्टेंट है। खासतौर से इसको ये ध्यान रखा जा रहा है कि CBSE board के जो syllabus है उसको पूरी तरीके से कवर किया जा सके। तो ये ज़्यादातर CBSE board के जो स्टूडेंट होते हैं जो तैयारी कर रहे हैं अभी बोर्ड के एग्जाम के लिए, जो दो हज़ार चौबीस में दे रहे हैं, तो वो भी देख सकते हैं इस वीडियो को। और बाकी जो बोर्ड सब हैं वो बोर्ड्स का भी हम syllabus कोशिश कर रहे हैं कवर करने का। ठीक है, चलिए तो हमारा लेक्चर स्टार्ट करते हैं देरी न करते हुए। वन मिनट, हाँ, तो आज का हमारा लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ओके, तो देखिए हमारे लेक्चर में दिया हुआ है सबसे पहले respiration. Respiration क्या होता है ये समझ लेते हैं, वन मिनट। हाँ, तो respiration समझ लेते हैं क्या होता है हमारा respiration. देखिए respiration जो होता है, the process of releasing energy from food is called respiration. Energy जो रिलीज होता है फूड से उसको respiration बोलते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर कि फूड है, ऑक्सीजन के साथ जुड़ा, दोनों कंबाइन हुआ, जुड़ने के बाद हमारे पास carbon dioxide, water and energy release हुआ वहां से, है ना। तो ये तीन चीज वहां से मिला, ये प्रोडक्ट जो उसका हुआ, तो इसको हम क्या बोलते हैं, respiration बोलते हैं। यानी respiration में क्या होता है कि फूड ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होता है, कंबाइन होने के बाद हमको कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी देता है। ठीक है, process of respiration in which the process of respiration which release energy takes place inside the cell of our body called cellular respiration. अब सेलुलर respiration क्या होता है? जो हमारा सेल हो जो होता है, अब जानते हैं हम लोग जितने भी ह्यूमन बींग्स हो या प्लांट्स हो, एनिमल हो, वो सेल से बना होता है। सेल के अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है, ये साइटोप्लाज्म होता है, ये पूरा टोटल। तो ये जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं सेल से बने होते हैं। तो सेल के अंदर अगर ये respiration हुआ, यानी ये एनर्जी बनने का काम अगर सेल के अंदर हुआ, तो इसको हम सेलुलर respiration के नाम से जानते हैं, यानी सेलुलर respiration कहते हैं उसको। ठीक है, नेक्स्ट समझते हैं हम लोग breathing and respiration में क्या अंतर है। देख, आप दो टर्म सुने होंगे, एक सुने होंगे ब्रीदिंग, एक सुने होंगे respiration. इस दोनों में कुछ थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा क्या फिर भी आ, देखा जाए तो इसका डिफरेंस के बारे में भी हम बात कर लेंगे और डिफरेंस समझ लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया है respiration, respiration और ब्रीदिंग। एक तरफ respiration लिखा गया, एक तरफ ब्रीदिंग लिखा गया, दोनों का डिफरेंस मार रहा है।
One minute, I think something is, हाँ, it is a biochemical process, ये एक बायोकेमिकल प्रोसेस होता है, और it is a physical process, ये एक फिजिकल प्रोसेस होता है, है ना। बायोकेमिकल प्रोसेस मतलब जिसमें एनर्जी बनने का भी काम होगा, टूटने का भी काम होगा, और फिजिकल प्रोसेस मतलब नॉर्मली इसमें क्या होता है, सिर्फ एक्सचेंज होता है गैस, गैस का। अब देखिए एक्चुअली हम बता देते हैं, जब हमारे नोज से एयर अंदर जाता है, नोज से जब एयर अंदर होता है, इनटेक करते हैं, तो उसको बोलते हैं इंस्पिरेशन या इंस्पायर बोलते हैं, मतलब इंस-, ए, मतलब अंदर लिए ना तो इंस्पिरेशन बोलते हैं, और एक्सपिरेशन बोलते हैं बाहर की तरफ सांस को छोड़ना, ठीक है। तो इंस्पिरेशन प्लस एक्सपिरेशन यानी उसी को इनहेलेशन और एक्सहेलेशन भी बोलते हैं। अंदर की तरफ सांस लेना उसको इनहेलेशन बोलते हैं, और एक्सपिरेशन बोलते हैं बाहर की तरफ सांस छोड़ना। तो अंदर सांस लेना और बाहर सांस छोड़ना, ये एक तरीका ब्रीदिंग कह सकते हैं उसको, ठीक है। तो वो उसी को हम फिजिकल प्रोसेस बोलते हैं। और बायोकेमिकल प्रोसेस क्या होता है ना कि जिसमें एनर्जी बनता भी है, टूटता भी है, है ना, उससे नया प्रोडक्ट भी बनता है। तो उस तरीके से आप देख, सेकंड डिफरेंस देख लेते हैं। <clears throat> It take place inside the cell, ये सेल के अंदर होगा। It occurs outside the cell, ये सेल के बाहर होगा ना। नेक्स्ट हम समझते हैं, respiration, uh, is a biocatalyst, bio, bio catabolic process, मतलब respiration जो होता है कैटाबॉलिक प्रोसेस हो जाता है, in which food material oxidised. ये कैटाबॉलिक प्रोसेस है जिसमें क्या होता है ना कि फूड जो होता है ऑक्सीडाइज्ड होता है, मतलब समझिए कैटालिक प्रोसेस क्या होता है, जितना भी सेल के अंदर रिएक्शन होता है ना, जितना भी सेल के अंदर ये सेल है तो सेल के अंदर एनर्जी बनेगा, बाकी और भी बहुत तरीके का मॉलिक्यूल बनता है, थाउजेंड्स ऑफ मॉलिक्यूल सेल के अंदर कभी बनता होता है एक टाइम में, है ना, हजारों हजार मॉलिक्यूल बनता है। तो जो मॉलिक्यूल बनता है और बहुत सारा मॉलिक्यूल टूटता भी है, तो चाहे मॉलिक्यूल का बनना हो सेल के अंदर, चाहे मॉलिक्यूल का टूटना हो, ये दोनों का हम बोलते हैं मेटाबॉलिक रिएक्शन। अब मेटाबॉलिक में हो जाता है एक कैटाबॉलिक, एक एनाबॉलिक। तो एक कैटाबॉलिक यहां पे दिया गया है, इसमें क्या करता है, ये कैटाबॉलिक प्रोसेस है, मतलब इसमें टूटता है, मॉलिक्यूल क्या होता है, टूटता है, in which material is oxidised, और वो ऑक्सीडाइज होता है यानी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, यानी कहीं ना कहीं ऑक्सीजन जुड़ता है उसमें, ठीक है। It simply leads oxygen to the respiratory surface and rush out the CO2 form in the respiration. Ventilation of lungs. Ventilation of lungs, lungs किसको बोलते हैं? CO2 जो हमारे, हमारे लंग्स से होकर के, नोज से होकर के फिर बाहर आता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? वेंटिलेशन ऑफ लंग्स बोलते हैं ना। मतलब इसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन अंदर गया और कार्बन डाइऑक्साइड फिर इन आउट हो जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो जाता है? आउट हो जाता है हमारे बॉडी से। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं ब्रीदिंग, है ना। तो यहाँ पे बताया गया कि यहाँ पे क्या बताया गया कि simply least oxygen to the respiratory surface, हमारे रेस्पिरेटरी सरफेस के जरिए क्या होता है, ऑक्सीजन पहुंचेगा हमारे बॉडी में लंग्स तक, और फिर रस आउट, फिर हमारे लंग्स से फिर वापिस हो जाएगा। यहाँ पे समझाया गया बात। Next, the energy is produced in the form of ATP.
यानी respiration में क्या होता है कि एनर्जी प्रोड्यूस होता है, और एनर्जी जो प्रोड्यूस होता है कौन से फॉर्म में प्रोड्यूस होता है, एटीपी के फॉर्म में, ठीक है। एनर्जी यूज्ड इन ब्रीदिंग, इसमें एनर्जी बनता है, इसमें एनर्जी यूज्ड किया जाता है। नेक्स्ट, यानी ब्रीदिंग में एनर्जी का यूज होता है और इसमें एनर्जी बनता है, क्रिएट होता है। Next, CO2 water are formed as a waste water, waste product होना चाहिए, यहाँ पर वाटर प्रोडक्ट आ गया, तो वेस्ट प्रोडक्ट के फॉर्म में CO2 और वाटर बनता है, ठीक है, वेस्ट प्रोडक्ट के तौर पर, तौर पर। यहां पर किसी तरह का कोई भी वेस्ट प्रोडक्ट नहीं बनता। तो these are not produced, produced, uh, but release out of the lungs. यहां पर लंग्स से क्या होता है कि ऑक्सीजन को रिलीज किया जाता है, ये किस तरह का वेस्ट प्रोडक्ट नहीं बन-, जनरेट करता, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग समझ लेते हैं अब कि respiration के बारे में कुछ और पॉइंट्स जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। पहला है respiration is a process, one thing यार, respiration is the process by which, क्या respiration is a process by which, respiration is a process, uh, something error, one minute, हाँ तो हम पढ़ रहे थे कि respiration is the process by which food is burn, मतलब respiration is a process by which food is burned in the cell of the body with the help of oxygen to release energy. Respiration में क्या होता है, यानी respiration एक ऐस-, ऐसा प्रोसेस है जिसमें फूड को बर्न किया जाता है, जलाया जाता है सेल के अंदर with the help of oxygen, oxygen की मदद से। आपको पता होगा कि कहीं पर भी अगर फायर लगता है, यानी आग जलाना होता है, फायर जलाना होता है, तो उसके लिए हमको ऑक्सीजन नेसेसरी है। तो न-, और ऑक्स-, ऑक्सीजन नेसेसरी है मतलब कहीं ना कहीं ऑक्सीजन चाहिए। तो उस तरीके फूड को भी बर्न कर लिए, करने के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, जो हमें फिर बाद में रिलीज करता है एनर्जी। यानी फूड को अगर हम बर्न करते हैं ऑक्सीजन के प्रेजेंस में तो हमको एनर्जी प्रोड्यूस होता है। It take place in the mitochondria of the cell. ये कहाँ होता है, ये सब सारा जो प्रोसेस अभी पर respiration का प्रोसेस कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में, जो कि हमारे सेल के अंदर एक ऑर्गेनल्स होता है। The energy release during the respiration is used to make ATP molecule. मतलब जिस दौरान हमारे एनर्जी, मतलब ये जो पूरा प्रोसेस है जिस, इसके दौरान क्या होता है कि हम फूड जो होता है बर्न होता है ऑक्सीजन के प्रेजेंस में और एनर्जी प्रोड्यूस होता है। वो जो एनर्जी रिलीज होता है respiration के दौरान, उस एनर्जी का फिर बाद में हमको एटीपी बना लिया जाता है, एटीपी मॉलिक्यूल बना लिया जाता है। मतलब सपोज करो कि अब यहाँ पर फूड टूटा, जर्न की, बर्न किया उसके फूड को, एनर्जी बना, तो वो जो एनर्जी है वो एटीपी के मॉलिक्यूल के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है adenosine triphosphate from ADP molecule, जिससे मतलब एडीपी मॉलिक्यूल से फिर तैयार होता है। यानी समझ लो ध्यान से, यहाँ देखो ये लिखा हुआ है, अब एडीपी मॉलिक्यूल होता है और फॉस्फेट ऑलरेडी हमारे सेल के अंदर प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पर ऑक्सीजन जो बर्न किया था वहां से एनर्जी भी आया, respiration जो है respiration वाले प्रोसेस से भी एनर्जी आया, यानी एडीपी फॉस्फेट और एनर्जी जो रिलीज हुआ respiration से वो तीनों मिलकर के एटीपी बना लिया जाएगा। अब एटीपी बन गया। अब एटीपी जो बन जाता है, यहाँ पे वही बात लिखी हुई है कि from ADP molecules adenosine triphosphate होता है उसका फुल फॉर्म, सॉरी डाइफॉस्फेट इसका फुल नेम, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, ये जो फॉस्फेट यहाँ पे इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है, तो ये तीनों मिल करके ये हो गया फर्स्ट, ये हो गया सेकंड और ये हो गया थर्ड, ये तीनों मिलकर के क्या बनाएगा हमारा, ये एटीपी बनाएगा। अब ATP energy is stored in the cell in the form of ATP, यानी एनर्जी जो स्टोर होता है सेल में वो एटीपी के मॉलिक्यूल के फॉर्म में होगा। When the cell, when the cell needed energy, अब सेल को भी एनर्जी की जरूरत होती है किस चीज के लिए, हमारा बॉडी कहीं पर रिपेयर करना है, हमारा सेल का ग्रोथ होना है, ये एनर्जी चाहिए होगा किसी वर्क को, किसी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए, तो सेल को भी तो एनर्जी चाहिए। तो जब एनर्जी चाहिए होगा सेल को तो एटीपी इज ब्रोकन, तो ये जो एटीपी है ये एटीपी को तोड़ दिया जाता है in the presence of, in the presence of water to form ADP, and क्या बनाया जाता है फिर एडीपी बनाया जाता है और एनर्जी इज रिलीज्ड, फिर वहां से एनर्जी रिलीज किया जाता है। जैसे कि यहाँ देखो एटीपी है, एटीपी को तोड़ा जाएगा एडीपी के फॉर्म में, फॉस्फेट के फॉर्म में और एनर्जी के फॉर्म में। बात समझ में आ गया, यानी इसी का रिवर्स प्रोसेस यहाँ पर हो गया। ठीक है, अब आगे हम लोग समझते हैं कि types of respiration, respiration का कितना टाइप्स होता है। तो यहाँ पर दो मेन टाइप्स होता है respiration का, two, there are two main types of respiration. पहला होता है एरोबिक respiration, दूसरा होता है एनारोबिक respiration. एरोबिक respiration का फर्स्ट पॉइंट हमारे पास दिया गया है, ये जो एरोबिक respiration जब भी होगा तो इसमें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, यानी यहाँ पर एयर का मतलब हो गया ऑक्सीजन O2, ठीक है, यहाँ पे क्या चीज की जरूरत पड़ेगी, O2 की जरूरत पड़ेगी। तो जहां पर O2 की जरूरत पड़ती है जिस, जिस टाइप के respiration में, उसको हम लोग एरोबिक respiration बोलते हैं। इसमें एयर की जरूरत नहीं है, यानी ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है इसमें। It occur in two steps, इसको दो स्टेप में कंप्लीट किया जाता है। पहला होता है ग्लाइकोलाइसिस जो कि साइटोप्लाज्म में होता है, और सेकंड होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, ये मतलब वही ग्लाइकोलाइसिस फिर बाद में एटीपी के फॉर्म में बन जाता है, मतलब एनर्जी। तो ये दो, दो स्टेप्स में कंप्लीट होता है ये। पर ये क्या होता है ना, complete process occur in cytoplasm, इस साइटोप्लाज्म में ही हो जाता है सारा प्रोसेस। समझो साइटोप्लाज्म किसको बोलते हैं, देखो ये हमारा पूरा सेल है, ये सेल जो हमारा ये न्यूक्लियस हो गया, न्यूक्लियस में छोटा सा ऑर्गन होता है इस तरीके से, इस तरीके जैसा ऑर्गन होता है, इसको हम लोग बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। ये माइटोकॉन्ड्रिया हो जाता है हमारा। अब ये जो बाकी जो एरिया बच गई पूरा टोटल, ये, ये जो खाली स्पेस जो है बच गया, यहाँ पर लिक्विड जैसा होता है, मतलब ये, ये पूरा टोटल लिक्विड से भरा होता है, उसी लिक्विड को हम लोग साइटोप्लाज्मिक लिक्विड बोलते हैं, लिक्विड बोलते हैं, साइटोप्लाज्मिक लिक्विड। ये साइटोप्लाज्मिक लिक्विड जो बच गया, यही, यही, यही वाला पूरा एरिया जो जहाँ पे लिक्विड है, इस, इसी एरिया को हम लोग साइटोप्लाज्म बोलते हैं। और ये इसके अंदर जो स्पेशल ये जो ऑर्गन यहाँ पे बना है, ये ऑर्गन को हम लोग बोलते हैं, ये सॉरी ऑर्गन नहीं ऑर्गेनल्स, इसी ऑर्गेनल्स को हम लोग बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। तो यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी काम होगा और यहाँ साइटोप्लाज्म के अंदर भी काम होगा। तो यहाँ देख लीजिए सेकंड स्टेप माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हो रहा है और फर्स्ट स्टेप जो ग्लाइकोलाइसिस का है वो साइटोप्लाज्म होगा, लेकिन यहाँ सारा प्रोसेस कहाँ हो जाता है, साइटोप्लाज्म के ही अंदर हो जाता है। Glucose completely oxidised CO2 and H2O। यहाँ पे क्या होता है ना कि ग्लूकोज जो है, यानी ये जो फूड है वो तो ग्लूकोज बन जाता है ना डाइजेस्ट होने के बाद। अब ये ग्लूकोज जो है, ये ग्लूकोज पूरी तरीके से ऑक्सीडाइज होता है और पूरा भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन एनर्जी प्रोड्यूस करता है, ठीक है, पूरी तरीके से ऑक्सीडाइज हो जाता है। ऑक्सीडाइज होना मतलब कि CO2 प्रोड्यूस हुआ वहां से और H2O यानी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, यहाँ पे H2O होगा। Glucose is incompletely uh, oxidized to either an, an organic acid and alcohol with CO2। यहाँ क्या प्रोड्यूस होगा, यहाँ पर जब ऑक्सीडाइज्ड होगा यानी ऑक्सीजन के साथ मिलेगा ग्लूकोज, सॉरी यहाँ पर ऑक्सीडाइज तो होगा नहीं क्योंकि इनकम्प्लीट ऑक्सीडाइज होगा, यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी होगी, यहाँ पर ऑक्सीजन तो होगा नहीं, तो यहाँ पर क्या बनेगा, ऑर्गेनिक एसिड बनेगा और दूसरा अल्कोहल बनेगा, है ना, और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड भी कुछ अमाउंट में रिलीज होगा। Large amount of energy produce, यानी इसमें जो होता है ना large amount of energy produce होता है। अच्छा, यहाँ पर आपको हम बता दें कि लार्ज अमाउंट का मतलब हो गया है थर्टी एट एटीपी मिलेगा यहाँ पर एनर्जी, और यहाँ पर, यहाँ पर जो है only six to eight ATP energy मिलता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत कम एनर्जी मिलता है और यहाँ पर देख रहे हैं आप कितना मिलता है, थर्टी एट एटीपी एनर्जी, यानी एरोबिक respiration में ज्यादा अमाउंट में एनर्जी प्रोड्यूस होता है। ये ज्यादातर होता है मेन में, हायर प्लांट्स और एनिमल में, यानी ये जो एरोबिक टाइप ऑफ respiration है ये प्लांट और एनिमल में होता है, और एनिमल में मैन भी आ गया, मैन में भी होता है। लेकिन एनारोबिक टाइप ऑफ respiration जो है ये इस, ये कहाँ होता है, यीस्ट में होता है और लैक्टोबैसिलस में होता है। लैक्टोबैसिलस वैसे बता दें आपको एक स्पेशल तरीके की बैक्टीरिया होती है, ठीक है, जो, जो अपने अगर आपको नहीं पता तो हमको, हम आपको बता देते हैं कि लैक्टोलेस, लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया है ये ज्यादातर, ज्यादातर क्या कि मतलब नॉर्मली ये जो पाया जाता है वो मिल्क में पाया जाता है, यानी बैक्टीरिया कहाँ पाया जाता है, मिल्क में, दूध दही में, मतलब डेयरी प्रोडक्ट से रिलेटेड चीजों में पाया जाता है, है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग समझ लेते हैं अब पायरुवेट के बारे में कुछ कंसेप्ट, ठीक है। ग्लूकोज जो होता है ना सिक्स कार्बन का बना होता है। अब ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, ये ग्लूकोज का फॉर्मूला हो गया। Glucose molecule breaks down into pyruvate. Glucose molecule pyruvate में बदल जाता है, जो कि तीन कार्बन का बना होता है। आपसे पूछा जाएगा, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकते हैं ऐसे बोर्ड एग्जाम में आपके लिए। सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल जो होता है ना, वो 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 किसमें होता है? ग्लूकोज में होता है। अब कार्बन मॉलिक्यूल क्यों? क्योंकि यहाँ पर ग्लूकोज में कार्बन भी तो आ रहा है, तो ये इसमें कार्बन कितना होता है? छह कार्बन ग्लूकोज में, और पायरुवेट जो होता है तीन कार्बन का बना होता है। ये जो बनता है ये कहाँ होता है? Cytoplasm in all the organism. मतलब ग्लूकोज ब्रेक्स होता है, ग्लूकोज टूटेगा पायरुवेट में। ग्लूकोज छह कार्बन का होता है और पायरुवेट तीन कार्बन का होता है। तो ग्लूकोज से ग्लूकोज से पायरुवेट में जो टूटेगा ये ये कौन सी जगह पे होगा? साइटोप्लाज्म में होगा। अभी हम बताए हैं कि साइटोप्लाज्म क्या होती है, सेल के जो मतलब न्यूक्लियस के अराउंड जो जगह होती है उसको साइटोप्लाज्म बोलते हैं, बता चुके हैं अभी पीछे। अगर आपको नहीं समझ में आया तो फिर से जाकर रिप्ले करके देख सकते हैं। मतलब यहाँ पे ग्लूकोज क्या होता है? पायरुवेट में टूटता है, है ना, साइटोप्लाज्म के अंदर। Mitochondria is the site of breaking down of pyruvate using oxygen. अब फिर पायरुवेट बाद में जाकर के फिर क्या हो जाता है कि ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये पायरुवेट भी जाकर के टूट जाता है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले ग्लूकोज पायरुवेट में टूटता है, ये साइटोप्लाज्म में टूटेगा और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाकर के फिर पायरुवेट भी टूट जाएगा, और उसके बाद फिर वहां से कार्बन डाइऑक्साइड एनर्जी रिलीज होता है। अब पायरुवेट टूटता कब है? जब ऑक्सीजन उससे रिएक्ट होता है तब। पायरुवेट जब ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा तब वो टूटेगा पायरुवेट। अब यहां पर बताया कि ATP, the energy released during cellular respiration is immediately used to synthesis molecule called ATP. अब जो एनर्जी रिलीज होगा सेल में, जो respiration होता है, सेल सेलुलर respiration के दौरान जो एनर्जी रिलीज होता है, तो उस दौरान बहुत जल्दी इमीडिएटली वहां पे एटीपी मॉलिक्यूल बना लिया जाता है, which is used to fuel all to all other activity in the cell. और बाकी जितना भी एक्टिविटी होता है सेल के अंदर वो सारा एटीपी से, वो वही फिर एटीपी का जो एनर्जी है यूज होता है सेल में बहुत सारे एक्टिविटी को करने के लिए। अब हम एक मिनट थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये जो प्रोसेस पर है, ये जो यहाँ जो अभी एक दो तीन स्टेप्स पर है, इन सारे स्टेप्स का एक समरी, शॉर्ट समरी दिया गया। साइटोप्लाज्म के अंदर ये ग्लूकोज जो होता है पायरुवेट में टूटता है, ये हम बता चुके हैं, छह कार्बन मॉलिक्यूल होता है, ये तीन कार्बन मॉलिक्यूल होता है। अब ये ये तीन कार्बन मॉलिक्यूल में भी टूटेगा और एनर्जी भी रिलीज होगा वहां से, ठीक, ये चीज समझ में आ गया। अब ये पायरुवेट होता है ना, पायरुवेट यीस्ट में जो होगा, यीस्ट में क्या होता है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, अभी हम देख लिए हैं जो एनारोबिक respiration कहलाता है। एनारोबिक respiration में क्या होता है, वहां पर ऑक्सीजन नहीं अवेलेबल होता है वहां, तो वहां पर क्या होगा, अगर यही यीस्ट में होगा, ठीक है, अभी साइटोप्लाज्म में क्या हो गया, साइटोप्लाज्म के ग्लूकोज जो पायरुवेट में टूट गया और एनर्जी बन गया वहां से फिर अलग से।
और यीस्ट में क्या होगा कि ethanol, carbon dioxide and energy होगा। इथेनॉल दो कार्बन मॉलिक्यूल का बना होता है, तो इथेनॉल बनेगा वहाँ से, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और एनर्जी बनेगा वहाँ से, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन के। अब, अब जो होगा लैक ऑफ ऑक्सीजन अगर होगा, यहाँ पर कंप्लीटली एब्सेंस होता है ऑक्सीजन का, यहाँ पर लैक ऑफ होता है, मतलब ऑक्सीजन होता है पर बहुत कम। जैसे कि हमारा मसल्स जो होता है, आप अक्सर नोटिस किए होंगे जो एथलीट्स होता है, एथलीट्स मतलब, अ, जो लोग खिलाड़ी वगैरह होते हैं, प्लेयर्स होते हैं, वो सब क्या करते हैं कि एक, अ, अक्सर रनिंग के दौरान उनको हार्ड जो है मसल्स क्रैम्प्स होता है, जिसकी वजह से बहुत जोर का दर्द होता है, वो इसी वजह से होता है क्योंकि वहाँ पर उसके मसल्स में लैक्टिक एसिड जम जाता है, जो कि तीन कार्बन मॉलिक्यूल का बना होता है, है ना। यहाँ पर कार्बन बार बार क्यों दिया कि तीन कार्बन, दो कार्बन, छह कार्बन, ये सब इसलिए दिया क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। तो हमारे सेल, मसल सेल के अंदर जो होता है लैक्टिक एसिड और एनर्जी, ये दो चीज बनता है, ये लैक ऑफ ऑक्सीजन होने की वजह से। ये पायरुवेट टूट के क्या बनेगा, लैक्टिक एसिड बनेगा और एनर्जी बनेगा। ये क्यों होगा ऐसा? क्योंकि इसमें ऑक्सीजन की कमी होगी हमारे मसल्स में। अब ऑक्सीजन की कमी क्यों हो जाती है? देखिए, बहुत हेवी एक्सरसाइज करने की वजह से या बहुत, आ, आ, लंबा, आ, क्या बोलते हैं, रनिंग होने की वजह से, उस दौरान हमारे बॉडी सेल्स, मसल सेल्स के अंदर प्रॉपर तरीके से ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाता है, जिसकी वजह से बहुत कम ऑक्सीजन हो पाता है वहाँ पर। और बहुत कम ऑक्सीजन होगा तो फिर लैक्टिक एसिड और वहाँ पर एनर्जी प्रोड्यूस होगा। नेक्स्ट बताया गया यहाँ पर प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। अब अगर ऑक्सीजन प्रेजेंस होगा तो ये कहाँ होगा? ये हमारे माइटोकॉन्ड्रिया में होगा। यानी ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जो एनर्जी बनता है वो कहाँ बनता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। और लैक ऑफ ऑक्सीजन जब होगा उस दौरान जब एनर्जी बनेगा तो मसल सेल में होगा। और एब्सेंस जब होगा ऑक्सीजन का तो उस दौरान एनर्जी वो, वो रिएक्शन यानी उस तरीके का respiration किसमें पाया जाएगा? वो यीस्ट के अंदर पाया जाएगा। ये तीनों चीज के बारे में कंसेप्ट आप अच्छे से एक बार फिर से देख लीजिए, अगर आपको नहीं पता या नहीं समझ में आया आप अच्छे से तो आप एक बार रिप्ले करके फिर से देख सकते हैं। तो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, जब ऑक्सीजन का प्रेजेंस होगा तो हम कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी, ये तीन चीज बनेगा। और ये रिएक्शन जो होगा ये कहाँ होगा? माइटोकॉन्ड्रिया में। नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं respiration इन अदर ऑर्गेनिज्म, यानी अलग अलग तरीके का जो ऑर्गेनिज्म होता है उसमें अलग अलग तरीके से respiration होता है। अब अलग अलग तरीके से respiration होने का मतलब क्या है समझ लेते हैं इस बात को हम। अलग अलग तरीके का ऑर्गेनिज्म में अलग अलग तरीके के respiration का क्या मतलब हुआ? मतलब, अ, उसमें अलग अलग तरीके ऑर्गन होता है और अलग अलग ऑर्गन होगा तो उसका respiration का टाइप्स, मतलब respiration टाइप्स तो नहीं चेंज होगा, सॉरी, अ, मतलब अलग अलग तरह के ऑर्गेनिज्म में अलग अलग तरीके के ऑर्गन होते हैं। जैसे हमारे बॉडी में होता है हमारे लंग्स, लंग्स के जरिए हम सांस लेते हैं। अब डिफरेंट ऑर्गेनिज्म अलग अलग तरीके से सांस लेते हैं अलग अलग ऑर्गन से। जैसे कि यहाँ पे लिखा गया ऑर्गन उसका और यहाँ पे लिखा गया उस ऑर्गेनिज्म का नाम। जैसे फिश है, फिश गिल्स से सांस लेता है। इंसेक्ट जो होता है ट्रैकियल ट्यूब्स, ट्यूब से सांस लेता है। मतलब इंसेक्ट जो होता है ना उसके बॉडी पे छोटा सा ट्यूब्स बना होता है, उसको ट्रैकियल ट्यूब्स बोलते हैं, जिससे वो सांस लेता है। स्पाइडर जो होता है वो लंग्स से लेता है सांस। कैटरपिलर, कैटरपिलर बोलते हैं बटरफ्लाई जो तितली होता है उसी का आ, ये क्या बोलते हैं स्मॉल एग को। तो कैटरपिलर जो सांस लेता है वो किस चीज से सांस लेता है, स्पेरिकल से, यानी छोटा सा होल होता है उसको बॉडी के सरफेस पर, उसको हम लोग बोलते हैं स्पेरिकल से। मैन जो लंग्स से सांस लेता है, देख लीजिए अब आगे मैन के बारे में भी। अमीबा जो होता है वो डिफ्यूजन के जरिए सांस लेता है, सेल मेम्ब्रेन होता है उसका एक्चुअली, तो सेल मेम्ब्रेन में डिफ्यूजन के प्रोसेस सांस लेते हैं। स्पॉन्जिस जो होता है water flow through the osculum, यानी जो वाटर जो फ्लो होता रहता है ना उसमें से क्या करता है ये ऑक्सीजन क्या करता है, डिजोल्व ऑक्सीजन को ले लेता है। अर्थवर्म सांस लेता है मॉइस्ट स्किन से, वो अपने स्किन से ही सांस लेता है अर्थवर्म। और फ्रॉग जो होगा लंग से सांस लेगा और स्किन से सांस लेगा। अब ये आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आ, हम देखना चाह रहे हैं कि आपके पास इसके बारे में कितना, कितने बच्चों के पास इसके बारे में क्लैरिटी है कि लंग्स से और स्किन से कैसे सांस ले सकता है, मतलब कब लंग्स से सांस लेगा कब स्किन से सांस लेगा। कोई भी, कोई भी ऑर्गेनिज्म एक साथ दो ऑर्गन, दो ऑर्गन से थोड़ी ना सांस ले सकता है, या तो स्किन से लेगा या तो लंग्स से लेगा। तो ये हम जानना चाहते हैं, आप कमेंट सेक्शन में, सेक्शन में इसका आंसर जरूर बताइएगा। देखिए अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम, क्योंकि देखिए अभी स्टार्टिंग्स का हम ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बना पाते हैं क्योंकि अपलोड करने में और एडिट करने में फिर प्रॉब्लम होता है, है ना। और हमारे पास उस तरीके का अभी सुविधा अवेलेबल नहीं है, मतलब आ, तो अभी बहुत तरीके का प्रॉब्लम होता है। लेकिन अभी जो हम आप, हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, आप आ, कोशिश कीजिए कि अपने साथ साथ और किसी दूसरे को भी शेयर करें जो आपके क्लासमेट हैं, जो आपके दोस्त हैं, कि जिससे हमारा भी हेल्प हो जाए और हम इस, इससे, इस मोटिवेशन के साथ साथ हम और भी एक अलग अलग तरीके के वीडियो आपके लिए लेके आए अलग अलग टॉपिक पर। अगर आप किसी स्पेशल टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, जिससे हम आपको वो वीडियो भी आपको जरूर कोशिश करें कि हम अपनी तरफ से बना करके दे सके। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही। पढ़ाई करते रहे, ऑल द वेरी बेस्ट।